सभी anganwadi बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो राष्ट्रीय पोषण माह 2022 यानी कि 1 से लेकर 30 तारीख तक जो राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जा रहा है उसका एंट्री हम लोग पोषण अभियान के डैशबोर्ड पे कैसे करेंगे, उसमें जो भी गतिविधि है उसका एंट्री कैसे करेंगे, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और अगर आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग के अपने फ़ोन में जो ये ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं क्रोम का, ये सभी के फ़ोन में ये ऑप्शन अवेलेबल रहता है। तो इसको हम लोग सिंपली ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपका एक सर्च बार वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है पोषण अभियान। पोषण अभियान जैसे ही लिख के सर्च करेंगे तो इस प्रकार से आपका पेज ओपन होके आएगा। और यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर कॉलम में देख रहे हैं पोषण अभियान का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे आ चुका है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप लोग डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। तो चलिए हम लोग सिंपली इसी को ओपन कर लेते हैं। तो इसको ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि हमारा पोषण अभियान का डैशबोर्ड खुल रहा है। यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं कि सर्वर की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि सभी anganwadi कार्यकर्ती इस पोषण अभियान के डैशबोर्ड पे करेंगी तो ये थोड़ा सा स्लो चलेगा, तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट कर लेना है। उसके बाद जो आपका ये पोषण अभियान का डैशबोर्ड है वो ओपन होके आ जाएगा। इस प्रकार से देख सकते हैं हमारा पोषण अभियान का डैशबोर्ड खुल चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो थ्री डॉट आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे राइट साइड के कोने में, इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे से सेकेंड नंबर ऑप्शन आपका दिखाई दे रहा होगा डाटा एंट्री, तो इस पे आपको एक बार फिर से क्लिक कर देना है। डाटा एंट्री जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका इस प्रकार से यूज़र नेम और पासवर्ड पूछेगा। तो ये जो यूज़र नेम और पासवर्ड है वो आप लोगों को विभाग की ओर से आपको मिल जाएगा। आप लोग को नहीं मिला है तो आप लोग एल एस मैम से आप लोग इसका यूज़र आईडी और पासवर्ड ले सकते हैं। हमारे पास इसका यूज़र आईडी और पासवर्ड है, तो चलिए हम इसको यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जो कैप्चा दिखा रहा है यानी कि यहाँ पे इसको जोड़ने के लिए बोल रहा है एट प्लस वन कितना होगा, तो यहाँ पे हम इस पर टैप करेंगे और यहाँ पे नाइन लिख के यहाँ पे साइन इन वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे ब्लू कलर में जो साइन इन वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर हमको साइन इन कर देना है।
साइन इन जैसे ही करेंगे, participation in the Jan Andolan activities is subject to COVID nineteen protocol. तो ये कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के जो नियम था उसी टाइम से ये ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इसको क्या करना है, ओके कर देना है। ओके करने के बाद इस प्रकार से आपका पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको एक्टिविटीज़ चूज़ करनी है कि आप लोग इस डेट को कौन सा एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक्टिविटी वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका सारा एक्टिविटी खुल के आ जाएगा। तो आप लोगों को जो भी एक्टिविटीज़ का फॉर्म यहाँ पे भरना है वो आपको एक्टिविटीज़ से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अन्नप्राशन दिवस है, godbharayi diwas है और जो vhsnd कार्यक्रम है उसका यहाँ पे मतलब कि सारे एक्टिविटीज़ यहाँ पे मौजूद हैं। तो आपको यहाँ पे अपना एक्टिविटीज़ सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे growth monitoring का एक्टिविटीज़ करना है, यहाँ पे growth measurement device SAM and MAM का जो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है इसको हम लोग सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे थीम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे थीम हमारा ऑटोमेटिक ही आ जाएगा महिला और स्वास्थ्य। उसके बाद हम लोग यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे ब्लॉक सिलेक्ट करेंगे, यानी कि लेवल किस लेवल से ये कार्यक्रम कराया जा रहा है। तो ये जो कार्यक्रम है वो anganwadi सेंटर के द्वारा ये कार्यक्रम हो रहा है, तो यहाँ पे इसको हम ए डब्ल्यू सी सिलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा ऑर्गेनाइज़र, तो यहाँ पे इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन है वो खुल के आ जाएगा कि किसके द्वारा ये जो कार्यक्रम है वो ऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ए डब्ल्यू डब्ल्यू का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यानी कि anganwadi वर्कर द्वारा ये कार्यक्रम किया जा रहा है। तो यहाँ पे ए डब्ल्यू डब्ल्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका जो डेट है, जिस दिन आप ये डैशबोर्ड पे अपना एक्टिविटीज़ अपलोड कर रहे हैं उसका डेट यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो आपने कार्यक्रम ऑर्गेनाइज़ किया है इसमें कितने बच्चे और महिलाएं और पुरुष मौजूद थे उनका डिटेल्स यहाँ पे भरा जाएगा। तो यहाँ पे आपको मेल और फीमेल का ऑप्शन दिया गया है, कितने मेल थे, कितने फीमेल थे और कितने चाइल्ड यहाँ पे मौजूद थे इस एक्टिविटीज़ के दौरान। तो चलिए मान लेते हैं यहाँ पे पुरुषों की संख्या है आठ है और जो महिलाएं यहाँ पे मौजूद थी दस। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको लिख देना है। फिर बच्चे कितने मौजूद थे, उसके बाद यहाँ पे बच्चों की संख्या डालनी है कि बच्चों की संख्या में मेल कितने हैं और जो बच्चियाँ हैं वो कितनी यहाँ पे आई हुई थी। तो सभी को यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा टोटल पार्टिसिपेशन, यानी कितने लोगों के द्वारा ये जो कार्यक्रम है वो ऑर्गेनाइज़ किया गया। तो इन दोनों को आपको प्लस कर देना है और यहाँ पे आपको एंट्री कर देना है। जैसे कि अट्ठारह और पच्चीस आपका हो गया फोर्टी थ्री, तो यहाँ पे फोर्टी थ्री हम यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे।
तो उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक पिक्चर भी अपलोड करने का ऑप्शन आता है। अगर आप यहाँ पे इस पिक्चर को अपलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे पिक्चर अपलोड करना है उस एक्टिविटीज़ का तो यहाँ पे अपलोड और पिक्चर पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे गैलरी खुल के आ जाएगा। यहाँ पे जो भी आपने पिक्चर को खींचा है उसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ऊपर डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका पिक्चर यहाँ पे सेट हो जाएगा। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो भी एक्टिविटीज़ के बारे में लिखना है वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। लिखने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, जो सबमिट वाला ऑप्शन है इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं submission successful, add on other activities, यानी कि आप इसके बाद कोई और एक्टिविटीज़ को यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं तो उसको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। या यहाँ पे आप देख सकते हैं व्यू ऑल डाटा इंटर, यानी कि आपने कितना जो एक्टिविटी है वो यहाँ पे उसका एंट्री किया है उसको यहाँ पे टच करके देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको हर रोज़ का जो poshan maah का एक्टिविटी है उसको यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। तो इसी प्रकार से आज की ये जानकारी थी जन जन आंदोलन एक्टिविटीज़ कैसे भरा जाएगा। तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके सभी anganwadi बहनों के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि सभी anganwadi बहनें इस जन आंदोलन की एक्टिविटीज़ को आसानी से भर सकें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।